चलिए बनाते हैं मलाई से घी। होममेड घी बनाएँगे। अब बहुत ही इजी है होममेड घी बनाना, आराम से हम बना सकते हैं। आजकल क्या है कि दूध में मलाई पड़ती है, न तो बच्चे पीना चाहते हैं और न बड़े लेना चाहते हैं। और दूध है तो गर्म करेंगे तो उस पर तो मलाई बनेगी ही। तो आज हम दूध की मलाई से ही घी बनाएँगे। इस घी को स्टोर करके रखेंगे और इसे रोटी में डाल के खाइए, दाल में डाल के खाइए, पराठे बनाइए, बाहर से लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और घर पे हम होममेड घी बना के तैयार कर सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। घी बनाने के लिए हमने 10 दिन की मलाई इकट्ठा करके रखा था। इतना सारा मलाई हमने इकट्ठा करके रखा था फ्रिज में। फ्रिज में रखने से मलाई ख़राब नहीं होती है। तो चलिए इसका रेसिपी शुरू करते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को ही प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। घी निकालने के लिए देखिए हमने मिक्सी का जार लिया है। मिक्सी के जार में सारे मलाई को डाल देंगे और इसे एक बार मिक्सी में घुमा लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है, बिल्कुल आराम से मलाई निकल जाती है इसका मक्खन। थोड़ा सा इसमें गुनगुना पानी डालेंगे और एक बार और इसे मिक्सी में घुमा लेंगे और इस तरह से ढेर सारी मलाई हमारी बनके तैयार हो जाती है। देखिए इस तरह से ये मलाई निकल गई है और गुनगुना पानी डालने से ठंडियों में जल्दी मक्खन निकल जाते हैं। अब इनको क्या करेंगे, गुनगुने पानी में ही डाल देते हैं। बड़ा सा बर्तन में गुनगुना पानी लेंगे और उसमें हम डाल देते हैं मक्खन को और सारे मक्खन देखिए निकल गया है। तो इस तरह से मक्खन को हम छान लेंगे ताकि जो मक्खन दूध वाला पानी है वाइट वाला वो निकल जाए और मक्खन हमारा बिल्कुल क्लियर हाथ में आ जाए। तो देखिए मक्खन के कितने बड़े गोले निकले हैं और इस तरह से हम सारे मक्खन को निकाल के रख लेते हैं प्लेट में। देख सकते हैं कितने सारे मक्खन निकले हैं और इस तरह से हमने मक्खन आधा के जी के करीब निकाला है। देखिए इतना सारा मक्खन बन के तैयार हुआ है। इसे हम कढ़ाई में डाल देते हैं और गैस पे इसको रखते हैं और गैस को करते हैं ऑन और इसे हम चलाएंगे। अभी इसे हमें चलाना बहुत ज़रूरी है तो बीच-बीच में इसे हम चलाते जाएंगे। दूध में जो खोया बनेगा वो चिपक जाएगा तले में कढ़ाई का, तो इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे ताकि जले नहीं। घी को थोड़ा पकने में टाइम लगेगा, तब तक इसे हम चला लेंगे ताकि ये तले में जले नहीं, नहीं तो बर्तन भी ख़राब होगा और काला भी हो जाएगा। तो इसे हम चलाते रहेंगे बीच-बीच में, कंटिन्यू नहीं चलाना है, बस बीच-बीच में चलाते रहना है। और देखिए दो से तीन मिनट लगेंगे, घी भी हमारा बिल्कुल अच्छे से निकल जाएगा। और इसे हमने हाई फ्लेम पे ही रखा है ताकि घी हमारा जल्दी बन के तैयार हो। तो फ्लेम का कोई टेंशन नहीं है, बस हमारा घी बहुत जल्दी बन जाएगा। जितने झाग दिख रहे हैं ना, सारे झाग हमारे ख़त्म हो जाएंगे घी जब बन जाएगा तो। तो इस तरह से इसे बीच बीच में चलाते हुए हम इसे थोड़ा पका लेते हैं। अब पका हुआ घी घर का ओरिजिनल घी होता है, तो इस तरह से घर में बनाइए ओरिजिनल घी। अब बच्चों को भी खिलाइए, खुद भी खाइए। मलाई नहीं खाते तो घी खिलाइए, रोटी में खिलाइए, दाल में खिलाइए या पराठे बना के खिलाइए। हमें तो घी उन्हें कैसे भी खिलाना ही है, तो इस तरह से आप उन्हें घी बना के खिला सकते हैं। और देखिए घी हमारा बन के तैयार हो गया। देख सकते हैं जितने झाग थे इसमें मलाई जो दिख रहा था वाइट वाइट वो सारे ख़त्म हो गए हैं। गैस को बंद करके और इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होते होते ही ऐसा हो जाएगा। और ठंडा भी हो गया, चलिए इसे हम छान लेते हैं घी को।
और घी को छानने के लिए हमने एक बाउल और छन्नी लिया है, छन्नी से घी को छान लेंगे। और बिल्कुल कम इसमें मावा जो है, जो हमारे कढ़ाई में मावा है, बिल्कुल थोड़ा सा बचा हुआ है। मैं आपको दिखाऊंगी कि मावा कितना थोड़ा सा बचा हुआ है। अब बहुत ही जल्दी घी बन के तैयार हो जाता है। अब बहुत फटाफट। अब मलाई निकालना कैसे वो भी मैं आपको बताऊंगी। जब भी आप दूध लाते हैं तो दूध को गर्म कीजिए, नॉर्मल उसे ठंडा कीजिए, उसे फ्रिज में रख दीजिए। फिर देखिएगा उसमें मलाई पड़ जाएगी, उसे आप मलाई निकाल को स्टोर करके रखिए। बिल्कुल थोड़ा सा मावा देखिए निकला है और इस तरह का निकला है, तो इसका कोई यूज नहीं है। और इसमें जो घी है आप सारे घी को निकाल लिए हैं और इस तरह से हमारा होममेड घी, प्योर घी बन के तैयार हो गया। तो देख सकते हैं कितना अच्छा घी आया। अब करीबन 250 ग्राम हमारा घी निकल के तैयार हुआ है। आप चाहे तो इसे वेट भी करा सकते हैं क्योंकि ये 250 ग्राम घी है, मैं बता सकती हूँ कि 250 ग्राम घी है। तो इस तरह से आप होममेड घी बनाइए। अगर आपको होममेड घी बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।